Welcome to my channel Academy, this is Himanshu. जी हाँ, सेंट्रल गवर्नमेंट की 27 फार्मासिस्ट की पोस्ट पे लास्ट डेट 31/7/2023 रहने वाली है। क्या कुछ नोटिफिकेशन था इसके बारे में लास्ट अपडेट अवेयरनेस बात करेंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं एम्स रायपुर का नोटिफिकेशन खत्म होने वाला है, 31 तारीख इसकी लास्ट डेट है। इस वीडियो लेक्चर में कंप्लीट इंफॉर्मेशन देंगे। साथ ही एम्स ऋषिकेश के यहाँ पे एडमिट कार्ड को लेकर कुछ कंफ्यूजन हो रही है, क्या कुछ अपडेट है इसके बारे में बात करेंगे। और लास्ट में काफी स्टूडेंट का मैसेज है, सर एम्स भुवनेश्वर वाला जो फॉर्म है वो एप्लीकेशन फॉर्म जो है भरा नहीं जा रहा है, फर्स्ट स्टेप हो रहा है, सेकंड स्टेप हो रहा है। तो इन सभी टॉपिक को कवर करने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर में। कंप्लीट वीडियो को सुनिएगा, सारा सब कुछ डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले सबसे बड़ी अपडेट, जी हाँ, जैसा कि आप सभी जानते हैं परमानेंट वैकेंसी के 4-5 दिन पहले लास्ट अपडेट मैं आपको देता हूं, जिसमें कि आपको यहां पे मैं बता रहा हूं, जी हां, एम्स रायपुर की जो डेट एक्सटेंड हो चुकी थी, यानी कि पहले डेट 19/7/2023 थी, अब वो बढ़ के 31/7/2023 हो गई है, यानी कि आज से 4 दिन बाद इसकी लास्ट डेट जाने वाली है। तो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, 27 टोटल फार्मासिस्ट की पोस्ट है, आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म अभी चालू है, लिंक यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और इसका एक नोटिफिकेशन भी आया था कि अब एग्जामिनेशन के सेंटर को इंक्रीज कर दिया है, मतलब कि भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर और नागपुर भी इसके एग्जामिनेशन सेंटर को जोड़ दिया गया है। तो जी हाँ, 27, अ, फार्मासिस्ट की पोस्ट 31, अ, सात दो हजार तेईस इसकी लास्ट डेट है। ठीक है जी, सारा सब कुछ लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में आ जाएगा, आप लोग यहां से चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं एम्स ऋषिकेश को लेकर। मैंने देखिए कुछ ही दिनों पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें कि एडमिट कार्ड को लेकर हमने बात की थी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे हमने उस समय क्लियर कर लिया था और मैंने आप लोगों से पूछा था कि ये जो एडमिट कार्ड है वो फार्मासिस्ट का नहीं आया है अभी तक। तो काफी सारे स्टूडेंट का एक ही जवाब था कि सर अभी तक फार्मासिस्ट का एडमिट कार्ड जो है वो नहीं आया है, जैसा कि हम स्क्रीन पे भी देख पा रहे हैं। ठीक है, तो आप चिंता नहीं करें, आप कंटिन्यूसली चेक करते रहें, एक दिन में एक बार चेक जरूर करें ताकि जब भी आएगा नोटिफिकेशन आ जाएगा। बट हाल ही में ऐसा नजर नहीं आ रहा है, जब भी आएगा मैं भी अपडेट दे दूंगा, आप लोग भी चेक करते रहें और आप लोगों को भी जब भी पता चले कमेंट करके जरूर बता देना। तो अभी के लिए चिंता का विषय नहीं है, फार्मासिस्ट का किसी का नहीं आया है। ठीक है जी। और यहाँ पे देखिए एक और नोटिस दिखा हुआ है, जैसे कि आ, काफी स्टूडेंट के सूत्रों से पता चला है कि बेईमान, मतलब कि काफी लोग ऐसे हैं जो एम्स में नौकरी की बात कर रहे हैं, लगा देंगे, तो ऐसे कुछ झांसले में आपको भरना नहीं है, एग्जाम देना है, पास होना है, प्रॉपर वे में जो रिक्वायरमेंट का प्रोसेस होता है Recruitment का, उसी फॉलो में अपने आगे बढ़ना है। चलिए लास्ट में एम्स भुवनेश्वर को लेकर देखिए काफी स्टूडेंट बोल रहे हैं सर ये लिंक जैसे ही हम बी और सी ग्रुप में जाते हैं और यहाँ से रजिस्ट्रेशन करते हैं, उसके बाद का स्टेप जो है वो कंप्लीट नहीं हो रहा है। तो देखिए इसमें चिंता का विषय नहीं है, हो सकता है कोई टेक्निकल ग्लिच आ रहा हो। तो आप लोगों को अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, है ना, एप्लीकेशन फॉर्म को भरने के लिए, इसीलिए यहाँ पे एक हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं और यहाँ पे हेल्पलाइन आपको ईमेल एड्रेस भी दे रखा है। आप लोग यहाँ पे ऑफिशियली ईमेल और हेल्पलाइन से पूछ सकते हैं कि ये ये प्रॉब्लम जो है हमें फेस हो रही है। अगर वो एक्चुअली प्रॉब्लम होती है, टेक्निकल ग्लिच होता है, तो आपको विद इन द 24 आवर्स में इसका सॉल्यूशन भी मिल जाएगा, चिंता का विषय है नहीं। ठीक है जी। तो जो भी स्टूडेंट जो प्रॉब्लम आ रही है सबके साथ आ रही है, और आप लोगों को जो प्रॉब्लम आ रही है वो कमेंट करके बताएं ताकि अदर स्टूडेंट को भी सिमिलर आ रही है तो आप लोगों को जो है टेंशन नहीं होगी हाँ भैया ये तो प्रॉब्लम सबके साथ आ रही है। ठीक है, तो अभी मेरे को लगता है शायद तक वो सही हो गया होगा, आप लोग वापस से एक बार चेक कर लेना, अदरवाइज यहाँ से आप क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हैं। पहले रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद में वापस से यहाँ पे भरना है। ये 27 पोस्ट भुवनेश्वर की अभी रनिंग में है। जी हाँ, एम्स जोधपुर का अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया है, उसके बारे में एप्लीकेशन फॉर्म चालू होने बाकी है। भुवनेश्वर के चल रहे हैं, 31 तारीख को रायपुर के लास्ट डेट है और एम्स ऋषिकेश का हो चुका है। ठीक है जी, तो यहाँ तक पूरी कंप्लीट अपडेट थी AIIMS Pharmacist एग्जामिनेशन 2023 को लेकर। अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी कंफ्यूजन है कमेंट करें, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको आंसर कमेंट करने की। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Keep watching, stay tuned.